हेलो व्यूर्स वेलकम दुमा चैनल सिंगल विंडो सॉलीशन सो आज मैंने की है फिर से शॉपिंग वो भी फ्लिप कार्ड से और मैंने मंगाई यह अपने बेबी के लिए पॉटी सीट बिकस मेरा बेबी अभी है एट मिंस का वो रेगिलर सीट यूज नहीं कर सकता है क्योंक यह रही हमारे बेबी की पॉटी सीट यह रहा हमारे बेबी की पॉटी सीट का कवर कवर तो बड़ा अच्छा है यह रहा हमारे बेबी की पॉटी सीट यह रही हमारे बेबी की पॉटी सीट अहाँ देखने में तो बड़े अच्छी लग रही है यह बाइद वे है तो पॉटी सीट ही क्या प्लग कर दिया है यह हमारे बेबी की पॉटी सीट बेबी वर्ल्ड और यह है इसकी बैक साइड प्लास्टिक तो काफी अच्छी नहीं है इसकी प्लास्टिक और यह वह जगह है जहांपर हमारा बीबी ट्रेड करेगा और कली करने के लिए जैसे मारे वैन प्रमीव कर सकते हैं और यहांव पर warfare लगा लगाने के लिए फिर से प्रफिक्स कर दिये स्थे को आचे अब देखते हमारे बेबी की पॉटी सीट का है क्येस् Only leaf कर देखते हमारे जो नट इसे open कर दीए हमें हेंडल में लगा हुआ आया है हमारे पास यह नट इस नट को मैंने कर लिया है ओपिन अल्मोस्ट यह हो गया है हमारा नट बाहर यहाँ पर हमने लगा दिया है हमारी बीबी की सीट का हैंडल और इस नट को हम नीचे से करेंगे फिट्स यह जो जगह है यहाँ पर हमारा हैंडल का जो एंड है वो दिख रहा है यहाँ पर हम लगा रहे हैं अब नट यह बिल्कुल अच्छे से हो गया है फिक्स यह हमारी बेवी की पॉर्टी सीट का बैक है और यह ऐसे खड़ी हो गई हमारे बेवी की पॉर्टी सीट और मुझे पर्सनली काफी ज़्यादा पसंद आया है अपने बेवी के लिए और मुझे अभी तक इस प्लास्टिक में कोई इश्यो नहीं लग रहा है लाइक कोई चूभन ताइप की कोई चीज है नहीं इसमें जो बेवी को इरिटेशन होगा जिससे स्किन में और मुझे पर्सनली यह चीज अच्छी लग रही है इसका कैप अच्छा है हैंडल अच्छा है काफी इसकी जुट्रे है वो भी काफी अच्छी है और दिखने में तो डिफिनेटली काफी अच्छा लग ही रहा है देख सकते हैं आप तो आईए अब मैं आपको अपने बेबी को इस पर बिठा कर दिखाती हूँ कि वो कितना एंजॉय कर रहा है इस पर कितना कमफ़टेबल है यह आ गए हमारी पॉट्टीब सीट और यह आ गया है हमारा बेबी पहले मैं कैप हटा रही हूँ यह मैंने कैप हटा दिया है सीट का और ट्रेप अंदर कर दे रही हूँ वो बाहर हो गई थी थोड़ी सी तो अब ये मैं सीट सीधी कर दी है और ये मैंने बिठा दिया है अपने बेवी को पुरवांश को देखिए वो कितना चीज़ देख रहा है अभी हमें अगर उसे कोई चीज पसंद नहीं आती है तो वैसे ही वो रोने लगता है स्माइल कर रहा है मतलब पसंद आया है मुझे तो बस यही पता है कि जब पुरवांश हसा इसका मतलब वो फसा सो अब ये फस चुका है मेरी पॉटी सीट के जाल में और वो इसको एंजोई कर रहा है अच्छे से अब वो मुझे परिशान नहीं करेगा और उसकी हैबिट बहुत जल्दी डल जाएगी कैसे सीट यूज की जाती है इस चीज के लिए मैंने इंडियन सीट मंगवाई है इसके लिए वेस्टन सीट भी अविलेबल है बट मैंने इंडियन सीट प्रिफर की है अगर आप सभी को मेरी वीडियो इंफरमेटिव लगी हो बेबीज के लिए यूसफुल लगी हो तो प्लीज इसे लाइक कीजेगा और मेरी चनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा थांक यू सो मच